पाकिस्तानी पॉलिटिक्स का एक उम्दा नाम हिना पर्वेस्बट जो कि अपने काम से ज़ादा आजकल अपनी कॉंट्रोवर्सी के लिए जाने जाती हैं जाए वो उनके CGPA की बात हो या पिर उनका रीसंटली अर्थगुल गाजी को फॉलो करना हिना ने रीसंटली सीज को फॉलो करना शुरू किया और उनोंने टुटर पे कुछ बहुत इंट्रिस्टिंग कंपारिसम्स भी किया उसके जवाब में वो पूरी तरह पाकिस्टानी फैन से ट्रोल भी होई हैं आई ये देखने उनका क्या कहना था आई बहुत अब नाओदेशनी तरह पाकिस्टानी तरह पारिसम्स भी होई हैं प्रेवरी और करेज अगार तो मुझे मैंने मर्यम बीपी के साथ ताइम भी गुजा रहा है चितना भी मुछल ताइम आई पाकिस्तानी फैंसे अग्री नहीं करते हैं और उनको लगता है कि नवाज शरीफ और सब्दर अर्दगुल के घुरूं का कारेक्टर अच्छा प्ले कर सकते थे और बागी ट्वीट्स का हाल आप पढ़ी सकते हैं मर्यम नवाज को लोगों ने मर्यम करप्तगुल का नाम दिया और उनकी प्रॉपर्टीज के बारे में भी मेंचिन किया सिर्फ मर्यम नवाज ही नहीं पाकिस्तानी फैंस ने कोई मौका नी छोड़ा कि वो नवाज शरीफ को भी ट्रोल कर सकें गाजी करप्तगुल, खाई जोग कबीले के सरदार बहुत सारी ट्रोलिंग के उनको इंटर्वियू में आके इसकी वजाहत करनी पड़ी लोगों का ये भी कहना था कि आपने गलत अर्टगुल डाउन्रोड कर लिए सरफ यही नहीं, अपने CGPA को लेके भी वे कॉंट्रोवर्सी का शिकार थी, आईए देखते हैं पिये शो आफ करना, कोई बहुत अच्छा आइडिया नहीं था, लोगों ने लंज की क्रेडिबिलिटी को क्वेस्टिन करना शुरू कर दिया और उनसे ये भी पूछा कि क्या वो डिफेंस वाले लंजी जाती हैं पर मोर गॉस्पन मसाला, सब्सक्राइब शेयर और लाइक आर चानल